वंदे मातरम शिक्षक साथियों और शिक्षा जगत से जुड़े अन्य कर्मचारी साथियों, जैसे कि आपको पता है राज्य सरकार की तरफ से कई महत्वपूर्ण योजनाएं चलाई जा रही है और जिसके संबंध में शाला दर्पण से लॉगिन करके विद्यालय लॉगिन से आप कुछ ऑप्शन से वो काम कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी कुछ योजनाओं के जो है वो प्रभारी बनाए हुए हैं उनकी आईडी से ही खुलते हैं। तो आज बात करेंगे राजश्री योजना के बारे में। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये शाला दर्पण पोर्टल है, इसकी जो साइट है इस पर नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ एक ऑप्शन है SDBSP यानी शाला दर्पण बेनिफिशरी स्कीम पोर्टल, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने अलग अलग योजनाओं के लिए लॉगिन का ऑप्शन खुलेगा, जिसमें राजश्री योजना भी है, स्कॉलरशिप योजना है, जिसमें पोस्ट मैट्रिक, प्री मैट्रिक, इसके संबंध में मैंने विस्तार से बताया था। अब जैसे कुछ अपडेट मैं आपको पहले तो बता दूं कि जो स्कॉलरशिप के संबंध में 31 जुलाई की जो अपडेट है कल की, application process for post matric scholarship EBC economic backward student है जो 11वीं से 12वीं के हैं उनकी है वो कल से शुरू हो चुकी है। यानी आज जो कुछ जो फॉर्म है वो ऑटो फॉरवर्ड बता रहे हैं स्कॉलरशिप के। इसी तरह से पोस्ट मैट्रिक जो MBC की भी है वो शुरू हो चुकी है। इसी तरह से तीसरे में 31 जुलाई में OBC student 11वीं 12वीं के उनके भी पोस्ट मैट्रिक का जो फॉर्म है वो शुरू हो चुका है, ऑटो फॉरवर्ड का प्रोसेस शुरू हो गया है, ऑटो जो भी एलोकेट का। उसके बाद में application process for post matric scholarship ST और SC इनके भी है वो कल से ही शुरू हो चुके हैं। आज आप जब लॉगिन करेंगे तो कुछ स्टूडेंट के फोटो ऑटो फॉरवर्ड आपको दिख जाएंगे, तो वो मैं अगले वीडियो में पूरे विस्तार से बताऊंगा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि जैसे आप राजश्री योजना के बारे में जो इम्पोर्टेंट जानकारी है, विद्यालय लॉगिन से आप क्या क्या देख सकते हैं, उसके बाद में राजश्री योजना क्या है, क्या बेनिफिट्स है, कब कब क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे, उसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ से जैसे यहाँ स्कूल लॉगिन या ऑफिस लॉगिन है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ राइट साइड में जब भी आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने तीन तरह के ऑप्शन खुलेंगे। पहला है गवर्नमेंट स्कूल या ऑफिस लॉगिन है, दूसरा प्राइवेट स्कूल लॉगिन है और तीसरा है इंचार्ज लॉगिन। अब आप इंचार्ज अगर बनाए हुए हैं तभी आप इंचार्ज लॉगिन पे काम कर पाएंगे। और इंचार्ज लॉगिन है आपको शाला दर्पण का जो मेन स्कूल वेबसाइट है उसमें जाकर के इंचार्ज की मैपिंग करनी पड़ेगी और उसके आधार पे आप जो भी है वो काम कर सकते हैं। अब जैसे जो स्कूल लॉगिन है उस पर राजश्री के बारे में क्या क्या ऑप्शंस हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ से जैसे स्कूल के जो भी नंबर, पासवर्ड और कैप्चा कोड आपको यहाँ से भरना है। अब मैं जैसे यहाँ कैप्चा कोड भर करके आपको यहाँ बता रहा हूँ। अब ये कैप्चा कोड में आपको स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर का ध्यान रखना है। ये इंटर करके यहाँ लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। तो अभी जैसे इनवैलिड पासवर्ड आ रहा है, कई बार ये साइट पासवर्ड वगैरह सब सही होते हैं लेकिन फिर भी ये इनवैलिड पासवर्ड का ऑप्शन आता है, तो इसको एक दो बार आप कोशिश करेंगे तो ये लॉगिन हो जाएगा, और नहीं हो तो फिर पासवर्ड आप अच्छी तरह से चेक करें, कहीं उसमें कैपिटल लेटर वगैरह कोई गड़बड़ तो नहीं, या हो सकता है कुछ साइट प्रॉब्लम भी होती है तो थोड़ा सा इसमें समय लगता है।
तब जैसे ये खुल गया, वही पासवर्ड है, लेकिन एक बार नहीं खुला, दूसरी बार खुल गया। अब जैसे यहाँ आपके सामने अदर स्कीम्स है, राजश्री है और स्कॉलरशिप पोर्टल है, जिसमें प्री और पोस्ट मैट्रिक है। अब जैसे विद्यालय लॉगिन की बात करें तो यहाँ मैं जैसे राजश्री पे क्लिक करूँगा तो राजश्री स्कीम के बारे में कुछ जो सामान्य जानकारी मैं आपको दूंगा। इसमें एक ऑप्शन और भी लिखा हुआ है कि यदि पिछले वर्ष किसी भी विद्यार्थी की राजश्री एप्लीकेशन पेंडिंग रह गई थी तो कृपया उसकी एप्लीकेशन वर्तमान यानी 23-24 सत्र में भरें, यानी अब भी भर सकते हैं। अब यहाँ से आप चेक करना चाहें कि इस वर्ष कौन कौन से स्टूडेंट कितने पात्र है, क्या है, तो यहाँ से आपको सेशन सेलेक्ट करना है। अब जैसे यहाँ 21-22 है, 22-23 और 23-24, यहाँ से 23-24 सेलेक्ट करके यहाँ सबमिट पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ये डैशबोर्ड खुल जाएगा। अब यहाँ से एक तो है click to view dashboard count, यहाँ से आप डैशबोर्ड काउंट से आप चेक कर सकते हैं कि टोटल एलिजिबल स्टूडेंट कितने हैं, टोटल एप्लीकेशन फील्ड कितनी है, रिमेनिंग कितनी है, और ये सारी जानकारी यहाँ से आपको मिल जाएगी। अब यहाँ स्टूडेंट वाइज आप अगर देखना चाहें तो यहाँ से जैसे स्टूडेंट स्टेटस रिपोर्ट है, यहाँ से आपको क्लिक करना है। तो यहाँ आपके सामने क्लास वाइज है वो आपको यहाँ दिख जाएगी। जैसे कक्षा 1 में टोटल स्टूडेंट जो पात्र है, यानी उसमें पात्र वो होगा जो बालिका है। दूसरा 1 जून 2016 या उसके बाद जन्म लेने वाली बालिका हैं वो इसके लिए पात्र है। तो अब जैसे यहाँ कक्षा 1 में है तो यहाँ एक स्टूडेंट है, आयु के अनुसार संभावित बालिका 1 है। पोर्टल पे जो PCTS ID है वो 0 है, यानी कि इसकी अभी PCTS ID है वो एंटर नहीं की हुई है। ये जब तक एंटर नहीं होगी तब तक आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे और उसके बाद में इसको वेरीफाई भी करना पड़ता है, तभी ये फॉर्म है वो ओके होगा। और उस तो जैसे अभी एक आवेदन पहली कक्षा में एक ही एडमिशन हुआ है और ये अभी शेष एक आवेदन बता रहा है, जबकि दूसरी कक्षा यानी जो गत साल की कक्षा है उसमें से 3 बालिकाएं वो संभावित थी, उसमें से एक का ही PCTS ID है वो एंटर हो पाई और वेरीफाई हो पाई, तो एक आवेदन हो गया और 2 अभी भी पेंडिंग है। और कक्षा तीसरी है जिस इस साल जो तीसरी उसमें 5 बालिकाएं इसके पात्र थी, जिसमें से 3 की जो PCTS ID है वो यहाँ एंटर हो चुकी है, जिसकी में से एक की वेरीफाई हो गई थी और एक का ये फॉर्म अप्लाई हुआ था और 4 अभी भी बाकी है। तो इस तरीके से ये तो हो गई आपके अकाउंट हो गया। अब जैसे इस साल की अगर बात करें तो एक नंबर पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ स्टूडेंट का विद्यालय का नाम आ जाएगा, आपके स्टूडेंट का नाम आ जाएगा और यहाँ डिटेल्स आ जाएगी और अभी PCTS pending है क्या है वो यहाँ शो हो जाएगा। तो इस तरह से अगर आप मान लो गत साल की भी अगर यहाँ लिखा हुआ है पिछले साल की अगर भरना चाहें तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे तो यहाँ गत साल के जो भी स्टूडेंट है इनके नाम वगैरह से ये सारे यहाँ से शो हो जाएंगे। और यहाँ से अभी इनके स्टेटस है, जैसे इसका आगे already applied in another session, यानी 22-23 में अप्लाई हो चुका है, तो अब इसको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। इस तरह से ये तो हो गया। अब आप अप्लाई करना चाहें तो यहाँ इसको लॉगिन से नहीं कर पाएंगे। उसके लिए अगर जैसे मान लो यहाँ इसका अप्लाई करना है तो यहाँ से आपको इसके लिए जो इंचार्ज है उसकी लॉगिन आईडी से जो भी है वो अप्लाई करना पड़ेगा। इसके संबंध में जो विज्ञप्ति थी मैं आपको वो बता देता हूँ कि विज्ञप्ति क्या थी। जैसे यहाँ डैशबोर्ड पे आएंगे, यहाँ राजश्री मुख्यमंत्री राजश्री विज्ञप्ति है, ये पूरी डिटेल में आपको बता देता हूँ विज्ञप्ति क्या है। जैसे आप देखेंगे तो ये विज्ञप्ति है, हालांकि ये विज्ञप्ति 11/2/2022 की यानी गत साल की है, लेकिन प्रोसेस वही है, टाइम पीरियड है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा साल के साथ में, लेकिन जो पूरा प्रोसेस है और क्या क्या लाभ है वो पूरी मैं बता देता हूँ। कि जैसे इसमें लिखा हुआ है कि राज्य की बालिकाओं के प्रति समाज में सकारात्मक सोच विकसित करने और उनके स्वास्थ्य और शैक्षणिक स्तर में सुधार के लिए 1 जून 2016 या इसके पश्चात जन्म लेने वाली बालिकाओं के माता पिता अभिभावकों को मुख्यमंत्री राजश्री योजना के माध्यम से तीसरी किस्त है उसका लाभ दिया जाता है। अब इसके लिए मैं जो कई बार जो प्रश्न भी आ रहा है तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि बालिका का जब जन्म होता है तो उसको जो पहली किस्त है उसको अस्पताल में जब छुट्टी होती है तब मिल जाती है। दूसरी किस्त है उसको 1 साल की होने के बाद में आपको जो भी निकटवर्ती अस्पताल है जहाँ भी टीके वगैरह लगते हैं वहाँ से आपको अप्लाई करना पड़ता है और वहाँ से दूसरी किस्त मिलेगी और दोनों किस्तें मिलने के बाद ही आप तीसरी किस्त पा सकते हैं। अगर आप विद्यालय में बालिका का प्रवेश करवा लेते हैं और तीसरी किस्त के लिए अप्लाई करते हैं, लेकिन जब तक दो किस्तें नहीं मिलेगी तब तक तीसरी किस्त है उसको नहीं मिल पाती है। तो ये सबसे बड़ी समस्या अभी भी आ रही है। तो पिछले साल ये समस्या आई थी, इस बार अभी देखेंगे क्या है। लेकिन जहाँ तक हो सके आप एक तो इसका जो PCTS card है, वो जो जच्चा बच्चा जो कार्ड है, ममता कार्ड है, वो आप साथ में रखें और उसके बाद में जनाधार वगैरह है वो अपडेट रखें और उसके अगर दो किस्तें आई हुई तो तीसरी किस्त में कोई समस्या नहीं आएगी। अब इसमें पात्रता कौन होगा, क्या क्या पात्रता की शर्तें होगी, तो पहली बात तो है कि बालिका है जिसका जन्म 1 जून 2016 या उसके बाद में हुआ हो और राजस्थान राज्य के राजकीय या चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग द्वारा संस्थागत प्रसव हेतु अधिकृत चिकित्सालय में हुआ हो, यानी जो राजकीय जो हॉस्पिटल वगैरह है या जो मान्यता प्राप्त है वहाँ हो और बालिका का जन्म 1 जून 2016 या उसके बाद हो। इसके बाद में ऐसी बालिकाएं योजना के अंतर्गत तृतीय और पश्चातवर्ती किस्तों का, यानी इस योजना में तीसरी, चौथी, पांचवी अलग अलग किस्तें मिलेगी, लेकिन जो पात्र कौन होगी, जो पहली किस्त प्राप्त कर चुकी हो और दूसरी किस्त, यानी महिला बाल विकास विभाग द्वारा प्रदत्त प्रथम और द्वितीय किस्तों का लाभ प्राप्त किया गया हो। यानी मैंने पहले आपको बता दिया कि जब तक दो किस्तें नहीं मिलेगी तीसरी किस्त के लिए आप अप्लाई ही नहीं कर पाएंगे। तो पहली किस्त है बच्चे के जन्म के समय और दूसरी है उसके 1 साल के होने के बाद में जो भी संबंधित अस्पताल है वहाँ से मिलती है, तो वो दोनों किस्तें मिली हुई होगी तभी इसको फायदा मिलेगा। और योजना का लाभ है राजस्थान की मूल निवासी और जन आधार कार्डधारी प्रसूताओं के लिए दिया होगा। यानी इसके लिए जो भी महिला है जिसके भी बच्ची का जन्म है उसके जन आधार कार्ड होना जरूरी है और आवेदन पत्र के साथ में pregnancy child tracking and health services management system यानी PCTS की जो ID है वो संलग्न करना अनिवार्य है। जो ममता कार्ड वगैरह जो बनता है जिसपे टीके वगैरह लगते हैं तो उस पर ये ID है वो दी हुई होती है और ये ID सही होनी चाहिए तभी उसको जो तीसरी किस्त का फायदा है वो पहले कक्षा में प्रवेश लेने के बाद में मिलेगा। और योजना के अंतर्गत राजकीय विद्यालय में प्रथम कक्षा में सत्र 2021-22 में प्रवेश लेने वाली बालिकाएं ही पात्र होंगी। और योजना के अंतर्गत तीसरी और पश्चात वार्षिक किस्तों का लाभ एक परिवार में अधिकतम 2 जीवित संतानों तक सीमित रहेगा। यानी 2 से अधिक अगर कोई बालिका है तो नहीं मिलेगा, तो अधिकतम 2 संतानों तक मिल सकता है, जीवित की बात है। अगर मान लो किसी बालिका की मृत्यु हो जाती है तो उसका जो लाभ है दो संतानों तक मिलेगा, यानी तीसरे को मिलेगा, लेकिन जीवित दो अधिकतम है वो मिलेगा। लाभ क्या होगा? उक्त योजना अंतर्गत पहली कक्षा में प्रवेश पर तृतीय किस्त के रूप में, क्योंकि दो किस्तें तो पहले उसको मिल चुकी होगी, एक मुश्त 4000 रुपये है वो प्रदान किए जाएंगे। और ये राशि है बालिका या माता उसकी जो भी माँ होगी उसके जो भी जनाधार से जुड़े खाते में DBT के माध्यम से ट्रांसफर की जाएगी। इसका जो प्रोसेस क्या होगा, तो इसके लिए जो तीसरी किस्त है उसके लिए आपको जो भी इसका फॉर्म है वो जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो आपको विद्यालय में जहाँ भी बच्ची का एडमिशन कराए वहाँ आपको जमा करवाना पड़ेगा और संस्था प्रधान के द्वारा शाला दर्पण पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन करना अनिवार्य होगा। और इसके लिए मैं आपको बता दूँ कि पिछले साल जो भी समस्या आई है उसमें सबसे बड़ी समस्या है PCTS card सही नहीं होना। दूसरा सबसे बड़ी समस्या कि अगर उसको पहली और दूसरी किस्त नहीं मिली हुई है तो है वो फॉर्म आगे फॉरवर्ड ही नहीं हो पाएगा। तो ये सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान रखें कि उसको पहली और दूसरी किस्त है वो मिली हुई हो, उसकी जो डिटेल्स वगैरह है वो ऑनलाइन है वो अपडेट हो, ये विशेष ध्यान रखें। उपयुक्त योजना के ऑनलाइन आवेदन हेतु आवेदन पत्र, विस्तृत दिशा निर्देश, पात्रता के भुगतान की शर्तें वगैरह ये सारे है आपको शाला दर्पण की जो भी साइट है इस पर आपको मिल जाएगी। तो ये तो बात हो गई जो योजना के बारे में। अब इसमें कुछ जो भी योजना का इसमें दिया हुआ है कब कब क्या क्या लाभ मिलेगा, तो जैसे कक्षा पहली में लाभ मिलता है 4000 की किस्त मिलेगी, उसके बाद में कक्षा छठी में, और नियमित अध्ययन रूप से रहने से कक्षा 10वीं में, और 12वीं उत्तीर्ण करने के बाद में उसको जो अंतिम किस्त है वो मिलेगी। अब किस किस तरीके से मिलेगी, तो जैसे इसके उद्देश्य तो मैंने आपको पहले बता दी कि बालिका के जन्म के प्रति सकारात्मक वातावरण पैदा करना, बालिकाओं के लालन पोषण, शिक्षण, स्वास्थ्य के मामले में सुधार के लिए और संस्थागत प्रसव को बढ़ावा देने के लिए, मातृ मृत्यु दर को कमी लाने के लिए, ये सारे इसके जो भी है। अब इसके जो योजना के अंतर्गत लाभ है तो प्रत्येक बालिका को इस राजश्री योजना के अंतर्गत कुल 45,000 अधिकतम का भुगतान किया जाएगा। अब जैसे जो पहले दो किस्तें हैं वो तो आपको पहले जन्म के समय और दूसरी एक साल की होने के बाद मिलेगी। उसके बाद में जब भी उसका एडमिशन होगा तो 4000 रुपये पहली कक्षा में उसको दिए होंगे। उसके बाद में जब बालिका वो कक्षा 5 उत्तीर्ण करके कक्षा छठी में प्रवेश लेगी तो उसको 5000 रुपये उसके खाते में दिए जाएंगे। उसके लिए कोई अलग से प्रोसेस करने की आवश्यकता नहीं होगी। अगर उसको पहली किस्त है वो सही समय से मिली हुई है तो सारा प्रोसेस ऑटो हो जाएगा। उसके बाद में वही बालिका जब कक्षा 10 में प्रवेश करेगी तब उसको बालिका के नाम से 11,000 रुपये की राशि दी होगी। और उसके बाद में 10वीं उत्तीर्ण करके 11वीं 12वीं उत्तीर्ण करने के बाद में जब वो कक्षा 12वीं उत्तीर्ण करेगी राजकीय विद्यालय से तो उसी बालिका को 25,000 रुपये की राशि दी जाएगी। इस तरीके से 25,000, फिर 11,000, उससे पहले 5,000, उससे पहले 4,000 और अधिकतम है वो 45,000 रुपये जो दो किस्तें जन्म के समय और एक साल के होने के बाद में कुल मिलाकर के 45,000 रुपये की जो है वो राशि उसको भुगतान की जाएगी। और पात्रता की शर्तें, पहली शर्त यही होगी बच्ची का जन्म है वो 1 जून 2016 को या उसके बाद का होना चाहिए, उससे पहले का नहीं होना चाहिए। और तृतीय और पश्चातवर्ती किस्तों के लिए ऐसी बालिकाएं ही पात्र होगी। मैंने पहले बता दिया कि जिन्हें मुख्यमंत्री राजश्री योजना की प्रथम और द्वितीय किस्त का परिलाभ प्राप्त किया हो, यानी पहली और दूसरी किस्त मिली हुई हो तभी उसको तीसरी किस्त मिल पाएगी। और योजना की अगली किस्त पूर्व की सभी किस्त प्राप्त होने पर ही मिलेगी, यानी फिर चौथी किस्त भी तभी मिलेगी जब पहली, दूसरी और तीसरी किस्त उसको मिल चुकी हो। तो इस तरीके से सारी किस्तें वो मिलेगी, लेकिन क्रम वाइज मिलेगी, एक मिलेगी तभी दूसरी मिलेगी।
और इस योजना के अंतर्गत कक्षा पहली में अध्ययनरत होने के 4,000 रुपये, छठी में आने पे 5,000 रुपये, फिर 10वीं में आने पे 11,000 रुपये और 12वीं उत्तीर्ण करने पे 25,000 रुपये मिलेंगे। और जो भी योजना का लाभ होगा वो जनाधार कार्ड के माध्यम से दे होगा और उसके माता के खाते में पैसे वो जमा होंगे। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात एक और है कि तीसरी और पश्चात वर्ष जो किस्तें हैं वो एक परिवार में अधिकतम 2 जीवित संतानों तक सीमित है, यानी 2 बालिकाएं हैं उनको ही इसका लाभ मिलेगा। और इसके लिए जो माता पिता का जो स्व घोषणा पत्र है वो भी अपलोड करना पड़ेगा, विद्यालय में देना पड़ेगा। और यदि माता पिता की ऐसी बालिका की मृत्यु हो जाती है जिससे एक या दो किस्तों का लाभ दिया जा चुका है, तो ऐसे माता पिता की कुल जीवित संतानों में से मृत बालिका की संख्या कम हो जाएगी। और ऐसे माता पिता की यदि एक और बालिका अगर जन्म लेती है तो भी वह लाभ का पात्र होगी। यानी जो अधिकतम 2 जीवित संतानों की बात है तो वो 2 जीवित संतानों तक होगी। और उसके बाद में उक्त पढ़ने में जो भी कक्षाओं में पढ़ने के लिए योजना का लाभ केवल एक वर्ष के लिए उपलब्ध होगा। यदि कोई बालिका अगले वर्ष में भी उसी कक्षा समान कक्षा में पढ़ती है तो उसे अगले वर्ष यानी वर्ष के बाद के वर्ष में वो लाभ देनी होगा। यानी जैसे अनुत्तीर्ण होती है वगैरह तो लाभ नहीं देनी होगा। और तीसरी किस्त यानी बालिका की प्रथम कक्षा में प्रवेश पर देय राशि प्राप्त करने हेतु बालिका की माता या माता न होने पर पिता या विभाग द्वारा निर्धारित आवेदन पत्र है वो विद्यालय में जमा कराना पड़ेगा। उसके साथ में मातृ शिशु कार्ड की जो प्रति है वो जमा करानी पड़ेगी। 2 संतान संबंधी स्व घोषणा, जन आधार कार्ड की प्रति ये भी उपलब्ध करानी होगी। और जो भी आवेदन होगा वो फिर संस्था प्रधान है शाला दर्पण पोर्टल के माध्यम से उनकी जो भी लॉगिन आईडी होगी, जो भी इंचार्ज होगा उसके आईडी से अप्लाई करना पड़ेगा। फिर लॉक करने के बाद में जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय के द्वारा इसको जो अप्रूव किया जाएगा और सीधी राशि है वो जनाधार से जुड़े बैंक खाते में है उनकी ट्रांसफर हो जाएगी। और इम्पोर्टेंट बात है कि योजना के अंतर्गत चौथी, पाँचवीं, छठी किस्त यानी छठी कक्षा और 10वीं कक्षा में प्रवेश के समय और कक्षा 12 उत्तीर्ण करने पर संबंधित राजकीय विद्यालय द्वारा बालिका की माता और माता न होने पर पिता विभाग जो भी है उनके खाते में ये राशि ट्रांसफर की जाएगी। और ये पूरा जो राज्य सरकार के परिपत्र के अनुसार है। और योजना का जो प्रशासनिक विभाग महिला बाल विकास होगा और योजना के अंतर्गत तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी और जो भी किस्तें होगी जो विद्यालय में होगी उसके लिए संबंधित जो भी प्रमाण पत्र या आवेदन है वो विद्यालय में जमा कराना पड़ेगा और उसके बाद में ऑटो प्रोसेस होता रहेगा। तो तीसरी कक्षा में जो भी बालिका हैं उनके लिए शुरुआत होगी। अब इसमें डिटेल में दिया हुआ है कि जैसे कक्षा 1 में आने पर तीसरी किस्त के रूप में पहली कक्षा में प्रवेश लेगी तब 4,000 रुपये, कक्षा 6 में प्रवेश लेगी तब उसको 5,000 रुपये यानी 5वीं उत्तीर्ण करने के बाद, 10वीं कक्षा में प्रवेश लेने पर उसको 11,000 रुपये और 12वीं उत्तीर्ण करने पर छठी जो किस्त है वो 25,000 रुपये मिलेगी। अब इसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, तो एक तो PCTS की जो ID है, जो कार्ड है, ममता कार्ड जिसको बोलते हैं। इसके अलावा दो संतानों से संबंधित घोषणा पत्र जिसमें कभी 2 से ज़्यादा बालिकाएँ नहीं हैं। फिर माता पिता की जीवित नहीं होने की स्थिति में माता पिता का प्रमाण पत्र जो मृत्यु प्रमाण पत्र है अगर संरक्षक कोई है तो उसके द्वारा दिया जाएगा। और जनाधार कार्ड की जो भी प्रति है वो अनिवार्य रूप से होगी। और जो भी किस्त का आवेदन है वो अभी तो जैसे तो पुरानी डेट है लेकिन जुलाई माह में अभी शुरू है, तो आप यथासंभव अगर आपके परिवार में कोई भी ऐसी बालिका है जिसका जन्म 1 जून 2016 या उसके बाद हुआ है और उसका अगर आपने इस साल विद्यालय में प्रवेश करवाया है तो उसके लिए ये आवेदन विद्यालय में जरूर करें, लेकिन ध्यान ये रखें कि उसको पहली और दूसरी किस्त है वो मिल चुकी हो और इसके जो भी PCTS card है वो आपको विद्यालय में जमा कराना पड़ेगा। उसी के आधार पर जो सारा प्रोसेस है वो हो पाएगा। इसके साथ में आपको जन आधार कार्ड और स्व घोषणा पत्र जो भी है वो देना पड़ेगा। तो ये पूरी जानकारी थी राजश्री योजना के बारे में। आशा करता हूँ ये जानकारी आपके लिए उपयोगी रहेगी। इसी तरह की अपडेटेड जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।